Hello friends, welcome to the chef. तो फ्रेंड्स चलिए आज हम लेकर आए हैं आपके लिए चाप बिरयानी। जी हाँ फ्रेंड्स, चाप फ्राई तो आपने हमेशा ही खाई होगी अपने घर में बनाकर। आपने चाप बिरयानी खाई है कभी? और अगर नहीं खाई है तो हो जाइए तैयार बनाने के लिए। इस बकरा ईद स्पेशल में हम आपके लिए चाप बिरयानी ही लेकर आए हैं, जो कि बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार बनकर तैयार होती है। तो फ्रेंड्स चलिए इस टेस्टी को टेस्टी बिरयानी को हमने आपके लिए किस तरह से बनाया है एक बार देख लेते हैं इसकी क्विक सी रेसिपी। तो यहाँ पे हमने लिया है चापों का गोश्त। तो फ्रेंड्स ये पूरी चापें हैं हमारी, इसमें हमने अलग से कोई गोश्त नहीं लिया है। इस चापों को एक किलो है ये, और इसे हम कुकर में डाल देंगे। और सबसे पहले हम डाल देंगे इसमें नमक, दो ले लेंगे तेज़पत्ते, वन टीस्पून डाल देंगे हम गरम मसाला पाउडर, वन टीस्पून सौंफ और खड़े धनी ली है एक टीस्पून। तो ये हम धो के अच्छे से और इसी में डाल देंगे। और ले लेंगे हम इसमें वन टीस्पून लहसुन अदरक का पेस्ट और इसमें डाल देंगे हम पानी, यानी कि एक से डेढ़ लीटर के करीब हम पानी डाल देंगे। हमारा गोश्त अच्छे से डूब जाना चाहिए ताकि जब अखनी बन के तैयार हो तो बहुत ही अच्छे से अखनी रहे हमारी तैयार। अब हम इसकी कुकर की लिड लगा देंगे। एक सीटी आने के बाद हम सिम गैस पे इसे दस मिनट पकाएँगे और दस मिनट बाद हम इसे बंद कर देंगे, ये हमारी गल जाएँगी। और एक भगोना लेंगे, उसमें हम लेंगे 250 ग्राम ऑयल और दो बड़े साइज़ की प्याज हम बारीक काट के इसमें डाल देंगे। और प्याज को हम फ्राई होने तक अच्छे से पकाएंगे। और ये हमारी प्याज हो चुकी है गोल्डन फ्राई, तो इसे हम निकाल लेंगे। इसमें से लगभग आधी प्याज हम निकाल लेंगे और आधी हम भगोने में ही रहने देंगे। और अब हम लेंगे कुछ खड़े मसाले, जैसे हमने दो लौंगे, दो हरी इलायची, एक जायफल का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची ली है। बड़ी इलायची को हमने खोल लिया है। और हम दो दो इंच के करीब हम लेंगे दालचीनी के टुकड़े, वन टीस्पून लेंगे हम ज़ीरा, वन टीस्पून लेंगे हम काली मिर्च और दो ले लेंगे हम तेज़पत्ते। ये जो सारे खड़े गरम मसाले हैं इन्हें हम ऑयल में डाल देंगे और जैसे ये क्रकल हो जाएंगे अच्छे से तो इसमें हम डाल देंगे अपने लहसुन अदरक का पेस्ट। यहाँ पे हम टू टेबल स्पून डाल देंगे लहसुन अदरक का पेस्ट और इसे हम अच्छे से भून लेंगे। लहसुन अदरक का जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाएगा इसके अच्छे से भूनने से। अब हम डाल देंगे इसमें दही। दही हमने लिया है सौ ग्राम, यानी कि आप इसमें टू टेबल स्पून हमने भर के डाला है, आप एक बाउल भी डाल सकते हैं।
और लहसुन, अदरक और दही हमारा अच्छे से भुन चुका है। तो अब हम इसमें डाल देंगे दो टमाटर मोटे मोटे काट के लिए हमने और चार से पाँच हरी मिर्चें ली हैं। इनकी भी हम इसी मसाले में अच्छे से भुनाई कर लेंगे। अब हम अपनी यखनी को देख लेते हैं, यानी कि कुकर की लिड खोल लेंगे और ये हमारी यखनी अच्छे से गल चुके हैं चापों का गोश्त। तो इनमें से हम अच्छे से पानी इसी में रहने देंगे, जो हमारा स्टू है इसको इसी में रहने देंगे और जो हमारी जो चापें हैं इन्हें हम निकाल लेंगे एक स्टेनर में ताकि इसमें से पानी अलग हो जाए। और इसे हम निकाल के रख लेंगे एक अलग बर्तन में। तो यहाँ पे हमने पूरी चापों को अच्छे से अलग कर लिया यखनी में से और यखनी अलग ही रहने देंगे अभी हम। और ये जो हमारा मसाला भुन रहा है इसको हम चापों को हम इसमें डाल देंगे और थोड़ी देर हम चापों को भी इसी में डाल के अच्छे से फ्राई करेंगे, यानी भुनेंगे। और हमने यहाँ पे आधा नींबू लिया है, उसके हमने स्लाइस कर लिए हैं, वो भी हम इसी में ऐड कर देंगे। और चाप अच्छे से जब हमारी भुन जाएगी तो फिर हमने जो अपनी यखनी अलग करके रखी थी वो हम इसी में डाल देंगे। इसमें नीचे जो हमारे खड़े धनिए और सौंफ है वो हम इसमें नहीं डालेंगे। हम इस तरह डालेंगे कि वो नीचे ही रह जाए या फिर जब लास्ट का पानी बचेगा तो इसे हम छानते हुए डाल देंगे। इस तरह से हमें अलग कर देना है, ये इसमें नहीं डालना है। और ये हमारी जो अखनी और का पानी हम इसमें डाल चुके हैं, अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे, बॉईल आने देंगे इसमें। और ये जो हमारा बॉईल आ चुका है, अब हम इसमें चावल डालेंगे। जो हमने चावल लिए थे ये हमारे एक किलो चावल है, इसको हमने अच्छे से वॉश करके भिगा दिया था एक घंटे के लिए। तो एक घंटे भीगने के बाद चावल हम इसमें डाल देंगे। अपनी जो तैयार हुई यखनी है, तैयार हुई यखनी में डाल देंगे। तो जो हमने यहाँ पे यखनी ली थी, अगर पानी कम लगता है चावलों में तो आप पानी अलग से डाल सकते हैं, या फिर आप अखनी का पानी इतना भी तैयार कर सकते हैं जितना चावल का डबल लगता है, या तो हम पूरी अखनी का पानी ही यूज़ कर सकते हैं, और नहीं तो अगर आपको कम लगे तो आप पानी भी ऐड कर सकते हैं। तो बस अब हमारे चावल और नमक नमक हमें इन चावलों में डाला नहीं था, इसलिए हमने नमक इसमें ऐड कर दिया है चावलों के हिसाब से। पहले हमारे अखनी में नमक मिला हुआ था, अब हम इसे अच्छे से चम्मच चला के मिक्स कर देंगे और ढाँक देंगे बॉईल आने तक। और जब तक हम तीन इलायची, हरी इलायची और तीन लोगों को पीस लेंगे। वो चावल में अच्छे से बॉईल आ चुकी है, थोड़ा पानी भी कम हो चुका है, तो इसमें हम इलायची और लौंगों का पाउडर मिक्स कर देंगे। अब हमें बहुत ऐसे चम्मच नहीं चलाना है ज़्यादा, बस हल्के से ही मिला देना है, क्योंकि हमने इलायची और लौंग का पाउडर डाला है तो ये मिक्स हो जाए बस।
और पाउडर मिक्स होने के बाद हम इसे फिर ढाँक देंगे। ये हमने जो हरी इलायची का पाउडर डाला है लोगों का, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है बिरयानी में। बिल्कुल जब आप पकने के बाद बिरयानी खोलेंगे तो इसकी जो खुशबू उड़ेगी उससे आपको मज़ा आने वाला है। खुशबू सूंघ के ही आपको इतना टेस्ट आएगा तो खाने के लिए सोचिए आपका कितना दिल चाहेगा। तो बस अब हम इसे एक बार फिर से खोल के देखेंगे। तो इसमें अभी पानी हल्का हल्का सा बचा है, जो कि हमें इसे भी ख़त्म करना है। ये जो बुलबुले दिख रहे हैं, ये अभी इसमें पानी बाकी है। चावल तो हमारे बहुत ही अच्छे से पक रहे हैं तो हम इसके चावल पानी सुखाने का थोड़ा सा गैस सिम कर देंगे पाँच से दस मिनट के लिए। और यहाँ पे हमने लिया है हाफ़ टी स्पून से कम ज़ाफ़रानी पाउडर, जो कि ऑरेंज फ़ूड कलर होता है, इसमें हमने पानी डाल के घोल लिया है इसे। और जब हमारे चावलों का पानी ख़त्म हो जाएगा, बिल्कुल पूरी तरीके से, जैसे कि आप देख चुके हैं, बुलबुले आना बंद हो चुके हैं तो हमने सिम गैस करके इसे ढक दिया था। अब इसके पानी ख़त्म होने के बाद ही हमें इसमें फूड कलर डालना है। पानी के साथ नहीं डालना है, अगर उसमें पानी होगा थोड़ा भी हम डालेंगे तो पूरा कलर हमारा फैल जाएगा चावलों में। तो कलर हमारा डल चुका है, थोड़ा सा हम इसमें खुशबू के लिए डालना है, अगर आप चाहें तो डालें, नहीं तो नहीं डालें। हमने गरम मसाला पाउडर ऊपर से स्प्रिंकल कर देंगे और हमने जो प्याज फ्राई करके रखी है वो डाल देंगे। और इस टाइम जो मैंने भगोना खोला है, इसकी जो खुशबू है इतनी अच्छी महक आ रही है कि मैं आपको क्या बताऊँ। लेकिन अब हमारी बिरयानी तो हो चुकी है रेडी, क्योंकि हमने इसमें प्याज वगैरह डाली है, कलर डाला है, तो पाँच मिनट के लिए हम इसे ढक के रखेंगे और पाँच मिनट बाद हम इसे खोलेंगे तो ये हमारी बिल्कुल बिरयानी फटाफट तैयार हो चुकी है खाने के लिए। तो चलिए हम इसे करते हैं सर्व। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे तो हमारी चाप बिरयानी हो चुकी है बनके तैयार और बहुत ही टेस्टी बिरयानी बन के तैयार हुई थी। तो फ्रेंड्स, मैं चाहती हूँ आप भी अपने बकरीद स्पेशल में इस बार आप चाप बिरयानी बना के ज़रूर ट्राई कीजिए। मुझे उम्मीद है आपको ये बहुत ही पसंद आने वाली है, आपको ये बहुत ही टेस्टी लगी खाने में और इसका जो मज़ा आने वाला है वो तो अलग ही है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको बहुत ही ईजी तरीके से बताई हुई चाप बिरयानी अगर पसंद आती है तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आप इस चैनल से नए जुड़े हैं तो इसे सब्सक्राइब भी ज़रूर कीजिए ताकि आपको आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। अपना ख्याल रखिए, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं। बाय।